मेरी सांसों में बस ये खुश्बू तेरी ये तेरे प्यार की है जादू गरी तेरी आवाज है हवाओं में प्यार का रंग है फिजाओं में दड़कनों में तेरे गीत हैं मिले हुए क्या कहूं की शर्म से ही हैं लब सिले हुए देखा एक खाब तो ये सिलसिले हुए आँ ये गिला है आपके निगाहों से अक्षय हमारे साथ ग्रूप में हैं और हम लोग अभी आए हैं आंध्रा में नेमीज अक्षय बताएंगे अभी और ये किस लिए पॉपलर है हिस्टोरिकल प्लेस कितना पुराना है तो अक्षय बताईए क्या जानते हैं इस जगर के बारे में मैं अक्षय हमारे मैं एक विसितर हूँ इधर और ये गंडी कुटा फोर्ट है जो 12th century में बनाया गया था अरांड 1129 AD और जो किंग थे वो काकाटिया किंग थे जिन्हों ने बनाया था तो इधर और और जिए एक सो एक तावर्स थे है और जिए अभी ये कंट सी था इनमोर and around 1400s yeah 1500 के साथ मैं it was overtaken by the sultanate kings and they and sultanate army general and then it was like there was a mosque built over here and you know things them yeah we are saying temple bhi hai, mosque bhi hai temple bhi hai, abhi bhi aap dek sakte it's a very beautiful room most of the things we can make out क्यूu unka architecture kitna strongly Dravidian tha and there are so many details in every pillar you can see Lord Hanuman, Lord Vishnu and you can see many small other protective angels which we are talking about basically you can see Ramayan Mahabharat related her character who has been made in carving absolutely yes we can see that throughout and horses bhi hai you can see you know like warrior like in the pillars like they are protecting the temple every pillar has a warrior mounted on the horse it's like that just why you are trying chalo, bhot acha you have told me thank you so much thank you so much Mumbai Lokmane Tilak station Mumbai Lokmane Tilak station we are going to the train to go to Ghandi Kota this is Chennai Express this is a big group and this group is a group and we are going to go dark green adventure group which is called Krishna so what's here? I wanna see the picture I wanna see the picture oh yeah yes yes we are going to the picture yes Station kaa nam sil? Tadi patri Tadi Patri Tadi patri Tadi patri we are going for Grand Canyon and Kichkeve Betul Cave enjoy ताड़ी पत्रे स्टेशन से गांडी कोटा फोर्ट जाने के लिए हमें करीब धाई घंटे का सफर तैय करना है और इसके लिए हमारे लिए दो बसे रेडी की गई है बुक कई गई है बड़ी बस है एक ट्रैवलर और एक जीब की तरह है तो इन सब में हम लोग बैट के गांडी कोटा फोर्ट जाएंगे और देखिए हमने सफर शुरू कर दिये है सब अपना अपना लगेज सेट करने में लगे हैं ताकि अच्छे से लगेज भी चला जाए और कुछ छूटे भी ना और धीरे धीरे सब बस में बैटना शुरू कर दिये हैं लंबा सफर है इसलिए सब के साथ थोड़ा बहुत लगेज है मेरे साथ तो कुछ ज़्यादा ही क्योंकि मैं सब कुछ लेके ही चलती हू ताकि कुछ प्रब्लम ना हूु छब लाष झाला वहाँ आयु को और ने झाले लिए एक्षाष नहीं ताइल उदेशिन भी और नहीं को अच्मी लड़ी जिए कवो पादियो काẫnा सिल तरी तरण सेयुड्सताह सांबेक्षाष मुच्य तरण काफेश। coffee with dark sugar coffee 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 welcome how is coffee very nice cheers cheers wow good girl I gave you smiley गांडी कोटा एक एक्तिहासिक किला है और एक गाउं का भी नाम है ये 300 से भी अधिक वर्षों तक पंपासनी नायक की राजधानी थी रामलिंग नायक ने गांडी कोटा में विशाहल के लेका 101 मिनारों के साथ निर्मान किया था जो आज भी देखने में काफी भव्य लगता है आईए चलिए हमारे साथा में उसके विडियों में आएंगे लेगाए अज़िती बचारे बच्परी के इशारे अज़िती बच्परी के लेगाए किले के पास हम लोग पहुंचने ही वाले हैं और वहाँ आंध्रा प्रदेश सरकार की तरफ से रिसॉर्ट है जहां कि हमें स्टे करना है रुकना है और हम अज़ पहुंचने ही वाले हैं अज़िती कोटा देखिए हमें वोडिंग भी देखिया और हमारी बस अज़ितर के बीतर जाने वाली है और यह है में इंगेट और यह है विस्वर्ट आंध्रापदेश को इसमें कि हम लोग आज स्टी करने वाले हैं अज़िती में वाले हैं और जाहें तो गूगल से भी और यह उनलाइन से भी इसको बुक कर सकते हैं और शायद अभी और यह बुक हो रहा है और हम आगए रूम में शेयर नम्बर लास्ट में परिवाद राबाद राइं परिवाद अग्यां और यह बलेग पर यह राख अग्यां प्रम ट्र आखळाद करूए अग्यां अज़्ग अग्यां प्रेवाद वाले हैं यह लोग इस यह उनाम प्लीड और शाव changing the right कर दददीज को रखिम, पॉर ज़ायाइशInV करनीश तेस्ट था भीजम related अड्रा केला सट हमक ड्राइशना अप्यूमर ynौन करना करोड़ साथ है देखत को हैं अभुड़र THAT जयती ते से साथ जफ़ाइब रूफ्वड़ sector वेनवर एफिल्म कि ऐ दो पिंख करना के डिए यो रिख रीख रहे हैं जो कि पीड़ती है और गुबने को भी देगा बढ़े अच्छा न है आप पूछतेड कि आसे लिए था और अछिए रही है विल्सागि देगा सिंख लिए ये हैं किले का प्रमुक दर्वाजा इसके दर्वाजे को देखिए कितना सुन्दर और कितना मजबूत है ये और बहुत बड़ा भी नहीं है मतलब इस दर्वाजे की चोड़ाई जादा नहीं है जिससे कि इसमें बहुत सारे लोग एक साथ नहीं घुश सकते छोटी-छोटी अगारईां सिद्धा सकती हैं अब के मजबूती से ये बनाया हुआ है और एक चोटा सा हनमान जी का मंदिर और ये हैं कबूतर देखने का टावर जिसके उपर चचके पहले लोग कबूतर देखते थे इसके भीतर बहुत ही बड़ा गाउं बसा हुआ है अभी भी काफी लोग रहते हैं यह है पार्किंग एरिया जहां हमारी भी बस लगी और हम लोग यहां से उतर कर पैदल आगे बढ़ेंगे किले के भीतर जाएंगे किले के भीतर दो प्राचीन मंदिर हैं जो माधो और रंगनात को समर्पित हैं किले में खुबसूरत कबुटर टावर है जिसमें की काफी बड़ी बड़ी खिर्किया हैं एक पुराना तोपखाना भी है और यह देखिए हमारे ग्रुप को हम लेडीज पार्टी पूरा अपना वीडियो ले रहे हैं और सभी आने की कोशिस कर रहे हैं इसमें इसलिए मैंने सेलफे पिक नहीं लिया वीडियो लिया ताकि मैं गुमाके सब को कवर कर सकूं और कोशिस कर सकूं कि सभी आ जाएं कुछ लेडीज कहीं कहीं फोटोग्राफी में बिजी हैं इसलिए सारे यहा है अच्छी है और मैं अभी आई हूँ एक बड़े अच्छे ग्रुप के साथ में आंध्रेप्रदेश और स्टेशन का नाम है ताड़ी पात्री यह बहुत ही हिस्टोरिकल प्लेस है जहां की गॉंडी कोटा फूर्ट है और बहुत ही बड़ा पन्ना वीवर पे कैनियन है जिस कोटा फूर्ट देखने है और यह फूर्ट के भीटर किया मंदिर है मस्जिद है बहुत ही सुन्दर काविंग है और यह बहुत पुरानी जगा है तो वीडियो कैसा अच्छा लगा बताईएगा लाइक श्यर जरू कीजेगा और जो फॉस टाइम देखने है प्लीज सब्सक कि जरू कि एगा है और जह बहुत है और यह बहुत है।